Indore के बड़े Congress नेता चुनाव नहीं लड़ना चाहते। प्रदेश अध्यक्ष बोले 12 फरवरी तक नाम का ऐलान, कोई दावेदार खुलकर सामने नहीं आया। नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूँ। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर। Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव में करारी हार ने Indore Congress के लिए नई चुनौती खड़ी कर दी है। आरएसएस के गढ़ में Congress के प्रदेशाध्यक्ष बनकर कमबैक के संकेत दिए हैं। लोकसभा चुनाव करीब है। प्रदेशाध्यक्ष जीतू पटवारी कहते हैं कि लोकसभा के लिए हम 15 फरवरी तक उम्मीदवारी का ऐलान करने की तैयारी कर चुके हैं, लेकिन मैदानी हालात उनके दावों के उलट हैं। हमने कई प्रमुख दावेदारों और चेहरों से Congress के टिकट पर चुनाव लड़ने का सवाल पूछा है। अधिकतर का जवाब ना है या फिर मिला जुला मिला है। पहले जानिए वे तीन प्रमुख कारण जिससे Congress के नेता नहीं लड़ना चाहते हैं लोकसभा का चुनाव। पहला, चार थे तब पांच लाख से ज्यादा से हारे थे, तब तो शून्य है। Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव 2018 में सांवेर, राऊ, देपालपुर और Indore एक से Congress जीती। उसके बाद लोकसभा चुनाव हुए, तब Congress पांच दशमलव सैतालीस लाख के रिकॉर्ड वोटों से हार गई। दूसरा, राम मंदिर के बाद और बदलेगा वोट पैटर्न। Indore वैसे ही लंबे समय से भाजपा के होल्ड में है। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के उत्सव के बाद हालात और तेजी से बदल रहे हैं। ऐसे में Congress नेता का कहना है कि अधिकतर लोग अब किसी कारण से पीछे नहीं हट रहे हैं। इसके बावजूद हम विचारधारा के तहत लड़ाई लड़ेंगे, उम्मीदवार तो संगठन तय करेगा। तीसरा, संघ का गढ़ और मजबूती की ओर। Indore संघ का गढ़ माना जाता है। पैंतीस साल से Congress लोकसभा में जीत के लिए तरस रही है। बीजेपी ने पहली बार साल उन्नीस सौ नवासी में सुमित्रा महाजन को लोकसभा चुनाव में अपना उम्मीदवार बनाकर मैदान में उतारा था। उसके बाद से Congress नहीं जीत पाई है। जिन लोगों के नाम टिकट के लिए चर्चा में है वे नेता क्या बोले? संजय शुक्ला, पूर्व विधायक और महापौर प्रत्याशी Indore एक। पार्टी टिकट देगी तो देखेंगे, लेकिन चुनाव लड़ने का अभी कोई मूड नहीं है। चिंटू चौक से विधानसभा प्रत्याशी और नेता प्रतिपक्ष ननी, Indore दो। सवाल ही पैदा नहीं होता, कई बड़े नेता हैं, मैं तो छोटा सा कार्यकर्ता हूं। दीपक पिंटू जोशी, पूर्व मंत्री के बेटे, Indore तीन। मशीन ईवीएम से चुनाव होता है तो मेरा व्यक्तिगत मत है कि Congress को चुनाव ही नहीं लड़ना चाहिए, लोकसभा चुनाव का बॉयकॉट करना चाहिए। राजा मंगवानी, विधानसभा प्रत्याशी Indore चार। राजा मंगवानी से बात नहीं हो पाई। उनके बेटे ने बताया कि मंगवानी शहर से बाहर गए हुए हैं। उनके करीबियों और रिश्तेदारों का कहना है कि मंगवानी का लोकसभा चुनाव लड़ने का मन नहीं है। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं। एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिज़ाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.